नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत में कौन सी कोरोना वैक्सीन सबसे पहले उपलब्ध हो सकती है। दोस्तों, फाइज़र, मॉडर्ना और स्पुतनिक वी के अच्छे नतीजे आने के बाद अभी सब भारतीयों की नज़र ऑक्सफोर्ड वैक्सीन और कोवैक्सीन पर है, तो इनके बारे में भी आगे हम बात करेंगे। आपका स्वागत है DoctorPM चैनल पर। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आखिर तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, इस हफ्ते अच्छी खबरें आई कोरोना वैक्सीन से रिलेटेड। सबसे पहले खबर जो आई फाइज़र वैक्सीन के बारे में कि ये 90% इफेक्टिव है, लेकिन फाइज़र वैक्सीन में दिक्कत यह है कि इसको माइनस सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर करना पड़ता है। इसकी वजह से इसके ट्रांसपोर्ट पे, इसके वैक्सीनेशन में दिक्कत आ सकती है। इसके बाद दोस्तों, स्पुतनिक वी ने भी कहा कि हमारी वैक्सीन बयानवे प्रतिशत इफेक्टिव है और स्पुतनिक वी वैक्सीन के ट्रायल्स भारत में चल रहे हैं। स्पुतनिक वी के ट्रायल्स कानपुर में शुरू हो रहे हैं और भारत में काफ़ी सेंटर्स में इसके ट्रायल शुरू होंगे। इसके लिए जो वैक्सीन की पहली खेप है भारत पहुंच चुकी है। इसके अलावा दोस्तों, आरडीआईएफ के चीफ किरिल दिमित्रिएव, उन्होंने कहा है कि भारत में जो छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उन्होंने ऑलरेडी स्पुतनिक वी वैक्सीन को बनाना शुरू किया है और दिसंबर महीने में इसके काफ़ी डोज बनाए जाएंगे और जनवरी महीने में इसके मिलियन ऑफ डोसेस बनाए जाएंगे। तो ये स्पुतनिक वी वैक्सीन के बारे में अच्छी खबर है कि भारत में इसके फेज़ टू और थ्री के ट्रायल शुरू होने वाले हैं और दूसरी बात कि इसका प्रोडक्शन भी भारत में शुरू हो गया है। अब दोस्तों बात करते हैं हम मॉडर्ना वैक्सीन के बारे में। मॉडर्ना वैक्सीन काफ़ी इफेक्टिव पाई गई है, ये लगभग चौरानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत इफेक्टिव पाई गई है। और दोस्तों जो इन्फेक्शंस हुए पाँच प्रतिशत लोगों में वैक्सीन ग्रुप में, वो माइल्ड इन्फेक्शंस थे। तो इसका मतलब ये है कि अगर किसी को मॉडर्ना की वैक्सीन मिलती है तो उसको इन्फेक्शन होने का जो चांस है वो पचानवे प्रतिशत नहीं रहेगा और बाई चांस इन्फेक्शन हो भी गया तो उसमें जो लक्षण रहेंगे ये इतने सीरियस नहीं रहेंगे कि उससे जान को खतरा होगा। तो मॉडर्ना वैक्सीन की ये बहुत ही अच्छी खबर है। मॉडर्ना वैक्सीन जो है सीनियर सिटीजन्स भी, भी काम करती है और इस वैक्सीन के बारे में अच्छी खबर यह है कि ये वैक्सीन माइनस बीस डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर की जा सकती है और दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड तक ये एक महीने तक रहती है। तो दोस्तों जो भारत में कोल्ड चेन अवेलेबल है उसमें ये दो से आठ डिग्री की कोल्ड चेन अवेलेबल है, तो इस वैक्सीन का भारत में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें इतना अल्ट्रा कूल टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं पड़ती है जितनी फाइजर वैक्सीन के लिए ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों मॉडर्ना वैक्सीन के बारे में अभी दिक्कत यह है कि मॉडर्ना वैक्सीन के भारत में ट्रायल्स नहीं चल रहे हैं, कोई कंपनी के साथ इसका अभी तक कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं हुआ है। भारत सरकार कह रही है कि हमारी बातचीत सभी कंपनी से चल रही है। अगर मॉडर्ना की वैक्सीन भारत में अवेलेबल करनी है तो भारत की कोई कंपनी को मॉडर्ना के साथ टाइप करना पड़ेगा।
और मॉडर्ना की वैक्सीन भारत में अवेलेबल होने से पहले उसे ट्रायल से गुजरना पड़ेगा, तो इसमें समय लग सकता है। ऑक्सफोर्ड वैक्सीन के बारे में अच्छी खबर यह है कि भारत में इसके फेज़ थ्री के ट्रायल्स ऑलरेडी चल रहे हैं। इसके नतीजे दिसंबर महीने तक आ जाएंगे और ये जो ऑक्सफोर्ड वैक्सीन है इसका production already Serum Institute Pune यहाँ हो रहा है। यहाँ इसके लगभग 10 करोड़ डोज दिसंबर तक बन जाएंगे। तो अगर ऑक्सफोर्ड वैक्सीन के अंतिम चरण के ट्रायल्स में ये वैक्सीन सुरक्षित और प्रभावी पाई जाती है तो वैक्सीन भारतीयों के लिए जल्दी अवेलेबल हो सकती है। दोस्तों, इसके बाद जो भारत की वैक्सीन है कोवैक्सीन, ये भारत बायोटेक की पूरी स्वदेशी वैक्सीन है। इसके फेज़ थ्री ट्रायल्स, अंतिम चरण के ट्रायल्स अभी शुरू हुए हैं, तो इसकी वजह से इसको कम से कम महीने दो महीने तो भी लगेंगे इसके अंतिम चरण के नतीजे आने के लिए। तो ये महीने दो महीने तक तो ये वैक्सीन अवेलेबल नहीं हो सकती है। एक्चुअली कोवैक्सीन के जो अंतिम चरण के ट्रायल शुरू करने में काफ़ी देर हुई। ये जो वैक्सीन के ट्रायल्स थे अगर फेज़ टू के साथ शुरू किए होते तो आज तक इसके बारे में कुछ ना कुछ नतीजे आए होते और दुनिया की जो रेस है उसमें इंडिया पिछड़ नहीं जाता। हैदराबाद में बायोलॉजिकल ई कंपनी ने भी अपनी वैक्सीन तैयार की है। इस वैक्सीन के अभी फेज़ वन और फेज़ टू के ट्रायल शुरू हुए हैं, तो इसको भी अभी आने में समय है। तो दोस्तों, अभी हमारा सवाल रहता है कि भारत में सबसे पहले कौन सी वैक्सीन अवेलेबल हो सकती है। तो दोस्तों, सबसे पहले ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन अवेलेबल हो सकती है। अभी मेन बात है कि इसके जो नतीजे हैं फेज़ थ्री ट्रायल्स के अच्छे आने चाहिए, लेकिन काफ़ी एक्सपर्ट्स का कहना है कि मॉडर्ना और फाइज़र की वैक्सीन सक्सेस हुई है, इसके बाद जो कोविशील्ड की वैक्सीन है, ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन है, ये भी सक्सेसफुल होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। तो हम उम्मीद करते हैं कि ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन सुरक्षित और प्रभावी निकले और आने वाले दिनों में ये भारतीयों के लिए अवेलेबल हो। दोस्तों, इसके अलावा आपका कोई सुझाव है या सवाल है उसे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। धन्यवाद।